हाँ जी, आज कुछ डिस्कस करना चाहता हूँ स्टेम सेल के बारे में कि हमारे सेंटर में या हमारे पास या मेरा तरीका स्टेम सेल करने का क्या है और मैं कितने सेशन stem cells के करता हूँ और घुटने के लिए कितने सेशन रिक्वायर्ड हैं, कमर के लिए कितने सेशन रिक्वायर्ड हैं, शोल्डर के लिए या एसीएल की इंजरी के लिए कितने सेशन रिक्वायर्ड हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये समझें कि stem cells जो मेरे सेंटर में बनाया जाता है वो फैट से बनाया जाता है, यानी मिनी लाइपोसक्शन करके पेशेंट की स्किन के नीचे से विदाउट एनी एनेस्थीसिया फैट ली जाती है। उसको तकरीबन दो ढाई घंटे प्रोसेस करके उसका स्टेम सेल बनाया जाता है और उसके within half an hour making के बाद उसको इंजेक्ट कर दिया जाता है। तो ये तरीका है स्टेम सेल बनाने का। वैसे स्टेम सेल हम जो है बोन मैरो से भी ले सकते हैं, स्टेम सेल हम ब्लड से भी ले सकते हैं, stem cells की अदर भी सोर्सेस हैं, लेकिन जो रिकमेंडेड और आजकल कॉमनली यूज सोर्स है वो फैट है। ये कहा गया है कि फैट के अंदर स्टेम सेल थ्रू आउट लाइफ रहते हैं, चाहे कितनी भी एज हो जाए स्टेम सेल की क्वालिटी और क्वांटिटी सेम रहती है। लेकिन जैसे जैसे एज ओल्ड होती है, बोन मैरो के जो stem cells होते हैं वो वीक होना शुरू हो जाते हैं और वो रिप्लेस हो जाते हैं येलो बोन मैरो से या ब्राउन से, और उसमें फैट की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, तो स्टेम सेल इतने इफेक्टिव नहीं रहते। इसलिए गुज़िश्ता पाँच छः साल से जो मैं stem cells कर रहा हूँ वो फैट से एक्सट्रैक्ट करके किए जाते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके रिजल्ट भी अच्छे हैं। तो मेरे पास जो स्टेम सेल का तरीका है वो फैट इनहेंस stem cells हैं। एक्चुअली उसमें से फैट कंपोनेंट को डाइजेस्ट करके स्टेम सेल बनाया जाता है और बना के घुटने के अंदर या जोड़, जो भी जोड़ खराब हो, चाहे वो हिप का जोड़ हो, चाहे घुटने का जोड़ हो, चाहे कमर का जोड़ हो, उसमें लगाया जाता है।